अपने अलग अलग कार, बाइक, ट्रक ऐसी जगहों पर अलग अलग कलर के जो भी trucks पाए जाते हैं अलग अलग कलर्स के जो नंबर प्लेट पाए जाते हैं, वो डिफरेंस कलर के क्यों होते हैं? डिफरेंस कलर रखने का मीनिंग क्या होता है, इसका पर्पस क्या होता है, इसकी डेफिनेशन क्या होती है, ये सारी चीज़ें समझेंगे। जो हमारे बेसिकली जो नंबर प्लेट के जो कलर होते हैं वो सात कलर में डिफाइंड होते हैं, जो white, red, yellow, blue, black, green and तीर के निशान वाला होता है। ये जो सात साइन होते हैं ये अलग-अलग कलर के पाए जाते हैं। एंड उसके साथ साथ चलो समझते हैं कि सेवन कलर में से सबसे ज़्यादा यूज़ करने वाला कलर कौन सा है। ये है फर्स्ट, जो वाइट एंड ब्लैक कलर का होता है। सबसे ज़्यादा यूज़ करने वाला जो भी नंबर प्लेट होता है वो वाइट कलर का होता है, जिसे वाइट एंड ब्लैक कलर का होता है। यह नॉर्मल पर्सन के लिए, वाहनों के लिए होता है, जिसे सभी नागरिक यूज कर सकते हैं। बट वाइट कलर जो वाहन होते हैं उसे व्यापार नहीं किया जा सकता। आरटीओ ऑफिस ने इसमें सूचना दी है कि जितने भी वाइट कलर के जो भी वाहन होंगे वो व्यापार के लिए यूज नहीं होंगे एंड उसमें सवारी नहीं ढो सकते आप, मतलब ट्रैवल के लिए टैक्सी की तरह यूज नहीं कर सकते, किराए पर भी नहीं दिया जा सकता। इसे आप नॉर्मल यूज के लिए कर सकते हो एंड अपने यूज के लिए भी कर सकते हो। सेकंड है पीले रंग का नंबर प्लेट। ये कॉमर्शियल वाहन के लिए होता है। टैक्सी की तरह जब आप टैक्सी देखते हो तो आपको समझ आ जाना चाहिए ये पीले रंग व्यापार के लिए होता है, कॉमर्शियल के लिए होता है। येलो कलर का ये नंबर प्लेट होता है और इसके नंबर ब्लैक कलर से लिखे होते हैं। लाइक टैक्सी हो गया, ऑटो हो गया, बस हो गया, ट्रक हो गया, ये सारी जगहों पर इस नंबर प्लेट का यूज किया जाता है। इस नंबर प्लेट को कॉमर्शियल वाहन भी हम कह सकते हैं। एंड इसके साथ साथ आपको ये बता दूं कि अगर आप इस तरीके के वाहन चलाना चाहते हैं जिसमें नंबर प्लेट येलो कलर के होते हैं, जो टैक्सी, ऑटो, ये सारी चीज़ें, तो इनके लिए आपको कॉमर्शियल लाइसेंस होना इम्पोर्टेंट होता है, जिसकी registration आपकी होनी चाहिए, मतलब आपकी एक लाइसेंस होनी चाहिए। ऐसे टैक्सी या बस, ट्रक चलाने के लिए आपको वाहन का एक लाइसेंस होना इम्पोर्टेंट माना जाता है। एंड थर्ड है नीले रंग वाला नंबर प्लेट। इसका यूज विदेशी प्रतिनिधियों द्वारा किया जाता है। यह ब्लू एंड वाइट कलर का होता है। इसके जो स्टेट कोड होते हैं वो देश में भारत के नहीं होते, ये भारत देश के इसके स्टेट कोड नहीं होता, आपको अगर नंबर प्लेट के मीनिंग को समझना है तो एक वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जिसमें नंबर प्लेट किस तरीके से होता है वो सारी इन्फॉर्मेशन है। एंड उसमें स्टेट कोड को सामने के दो अक्षर से बताया जाता है, जो सबसे जो सबसे फ़र्स्ट अक्षर होता है वो स्टेट कोड को डिफाइन करता है। तो स्टेट कोड को ये डिफाइन नहीं करता जो भारत में जितने पाए जाते हैं। बट ये यहाँ भारत के स्टेट कोड को नहीं डिफाइन करता, ये वर्क जहाँ करता है, जहाँ से इसे लाया गया है, देश प्रतिनिधियों द्वारा जो विदेश से जो भी व्यापारी कर रहे हैं, लाइक यूएस के हैं या दूसरे जगह के कोई भी कंट्री के यहाँ यातायात के लिए या कुछ भी ऐसी चीज़ों के लिए यूज़ कर रहे हैं तो उसे वहाँ के जो यूएस के कोड होंगे उसे यूज़ किया जाएगा। विदेशी प्रतिभूतियों द्वारा तैयार किया जाता है और यूज़ किया जाता है, इस कारण से इसका स्टेट कोड को यूज़ किया जाएगा। ये ज़्यादातर हमारे नॉर्मल दिल्ली, मुंबई या बहुत बड़ी सिटियों में ही इसे यूज़ किया जाता है। एंड फोर्थ है ब्लैक कलर का जो भी नंबर प्लेट होता है उसके बारे में डेफिनेशन समझ लेते हैं। ब्लैक एंड जो येलो कलर का कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है, इसकी जो प्लेट होती है वो ब्लैक होती है और इसके जो नंबर होते हैं वो येलो कलर से लिखे होते हैं। ये कॉमर्शियल वाहन होता है, इसे नॉर्मल पर्सन के लिए बनाया जाता है और कॉमर्शियल पर्पस के लिए इसे यूज़ किया जाता है। बट इसमें इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि आप ये नॉर्मल पर्सन यूज़ कर रहे हो, बट ये दूसरे यात्रियों के लिए होता है। यात्री के लिए इसे डिज़ाइन किया जाता है, इसे यूज़ किया जाता है, जिसे कोई भी ट्रैवल के लिए आ गया, अगर आप, आप कहीं हो और दूसरे जगह आप घूमने जा रहे हो तो उस जगहों पर आप घूमने जा रहे हो तो आपके लिए टूरिस्ट वाहन की तरह इसे यूज़ कर सकते हैं एंड यूज़ किया जाता है। या आपको किराए में दिया जाएगा, अगर टूरिस्ट हो आप तो आपको किराए के लिए एक पर्टिकुलर कार, बाइक या ऐसी चीज़ें रखी होती है, आप किराए पे ले सकते हो। बट ये कॉमर्शियल लाइसेंस होने की कोई भी ज़रूरत नहीं होती इसमें। मतलब अगर आप किराए पे ले रहे हो और आप चलाना चाहते हो तो आपके पास कॉमर्शियल वाहन का लाइसेंस होना इम्पोर्टेंट नहीं होता, क्योंकि वो जो भी कॉमर्शियल वाहन का जो भी लाइसेंस होगा वो आपके लिए इम्पोर्टेंट नहीं होगा। बट आपके पास एक लाइसेंस होना चाहिए, ड्राइविंग लाइसेंस, जो आप नॉर्मल व्हीकल के लिए। एंड ये जो रेड कलर का जो नंबर प्लेट होता है, बेसिकली भारत के रिस्पेक्टेड एंड पावरफुल पर्सन के पास ही होता है, जैसे राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल और उपराज्यपाल। ये सारे लोगों के पास ये पावर होती है कि ये रेड कलर का जो भी नंबर प्लेट है उसे यूज़ कर सकते हैं। बट इसे चेंज कर दिया गया है 2018 में एंड इसे रद्द कर दिया गया व्हीकल के द्वारा कि अब रेड कलर का जो भी चिन्ह वाला नंबर प्लेट होता है उसे नहीं लगा सकते। जो रिस्पेक्टेड पर्सन होते हैं, राज्यपाल, उपराज्यपाल और राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, उनके नंबर प्लेट कुछ इस तरीके से दिखते थे जो रेड कलर के होते थे एंड उनके ऊपर राष्ट्रीय चिन्ह लगा होता था। एंड एक एनजीओ न्यायभूति की याचना के बाद यह नियम को हटा दिया गया। दिल्ली हाई कोर्ट ने एक फैसला बताया कि जो भी ये वीआईपी व्हीकल होते हैं उसे मोटर व्हीकल में जितने भी नियम हैं उसे भी फॉलो करना पड़ेगा, बट उनके पास पावर है, बट वो नॉर्मल पर्सन की तरह ही इसे यूज़ करेंगे। नंबर प्लेट को अलग नहीं रख सकते, उसका नंबर नहीं छुपा सकते। तो ये याचिका के बाद ये सारे नियम बदले और दिल्ली हाई कोर्ट में ये फैसले के बाद राज्यपाल या उपराज्यपाल या राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के जो भी नंबर प्लेट है उसे चेंज किया गया, रेड से वाइट किया गया, बट जो राज्य चिन्ह था उसे रखा गया एंड उसे रिस्पेक्टेड पर्सन, पावरफुल पर्सन ही यूज़ कर सकते हैं, उनसे ये बताया गया। और वो वाइट कलर के हो गए जिनका नंबर कुछ ब्लैक कलर के दिखते थे एंड वो राज्य चिन्ह उसमें लगा होता था। एंड नेक्स्ट है तीन निशान वाले जो भी नंबर प्लेट होते हैं वो किसके होते हैं। यह रिस्पेक्टेड जो आर्मी के ये सेना होती हैं, भारत के सेना होते हैं, वीर होते हैं, उनके जो भी वाहन होते हैं उसमें यूज़ किए जाते हैं। और ये जो नंबर डिज़ाइन किया जाता है वो रक्षा मंडल द्वारा किया जाता है। इसके कुछ नंबर जो होते हैं वो ग्रीन कलर के नंबर प्लेट होते हैं। एंड नेक्स्ट है जो हरे कलर का नंबर प्लेट होता है इलेक्ट्रॉनिक वाहन में यूज़ किया जाता है। इलेक्ट्रॉनिक वाहन में अगर वो प्राइवेट इलेक्ट्रॉनिक वाहन होंगे तो उसके जो भी नंबर प्लेट होंगे वो ग्रीन होंगे एंड उसके साथ साथ जो नंबर लिखे होंगे वो वाइट होंगे। अगर वो कॉमर्शियल इलेक्ट्रॉनिक वाहन होंगे तो ग्रीन कलर का उनका नंबर प्लेट होगा एंड वो येलो कलर से लिखे होंगे। इस तरीके से डिफाइन किया जाता है नंबर प्लेट को। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा एंड।